यदि आपको बिरयानी खाना पसंद है लेकिन इसे बनाना झंझट लगता है तो आज हम बहुत ही आसान तरीके से झटपट बनाएंगे aloo dum biryani. इसे हम कूकर में बनाकर तैयार करेंगे और स्वाद में ये बहुत ही लाजवाब बनकर तैयार होती है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए हमने यहाँ 15-16 एकदम छोटे वाले आलू लिए हैं, जिससे हम दम आलू की सब्ज़ी बनाते हैं। यदि आपको ये आलू ना मिले तो आप मीडियम साइज के चार आलू ले लीजिए और उन्हें चार टुकड़ों में काट लीजिए। हमने यहाँ कूकर में चार tbsp तेल गरम होने के लिए रख दिया है। सारे आलू कूकर में डाल दीजिए और मीडियम फ्लेम पर पाँच से छः मिनट तक हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। आलू को फ्राई करते हुए पाँच छः मिनट हो गए हैं तो हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। हमें इन्हें ब्राउन नहीं करना है। आलू फ्राई होकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इस तेल में प्याज फ्राई करेंगे। हमने दो प्याज को स्लाइस में काट कर लिया है। प्याज को हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। प्याज भी फ्राई हो चुके हैं, इन्हें भी हम बाहर निकाल लेते हैं। प्याज फ्राई होकर तैयार है। यहाँ हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं। चार इलायची, चार से पाँच लौंग, छः से सात काली मिर्च, एक टुकड़ा दालचीनी का, एक तेज पत्ता और एक छोटा चम्मच जीरा। इन सभी खड़े मसालों को तेल में डाल देंगे। मैंने और तेल नहीं लिया है क्योंकि जो तेल था वो मुझे पर्याप्त लग रहा है। इन खड़े मसालों को हम 10-12 सेकंड के लिए लो फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे, जिससे इनकी खुशबू अच्छे से तेल में आ जाएगी। अब हमने यहाँ एक प्याज को स्लाइस में काट कर लिया है। इन्हें हम अच्छे से सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। साथ ही हम यहाँ एक चम्मच अदरक और लहसुन को क्रश करके डालेंगे। आप पेस्ट भी डाल सकते हो। मैंने चार कली लहसुन की और एक इंच अदरक के टुकड़े को क्रश करके लिया हुआ है। इन्हें हम प्याज के साथ भून लेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से भून गई हैं। अब हम इसमें एक बड़े साइज के टमाटर को स्लाइस में काट कर डालेंगे। साथ ही मैं यहाँ स्वाद के अनुसार नमक डाल रही हूँ। मैं पूरी बिरयानी के हिसाब से ही अभी नमक डाल देती हूँ, इससे टमाटर भी फटाफट से गल जाएंगे। अब हमें टमाटर के अच्छे से सॉफ्ट होने तक इसे पकाना है। तीन चार मिनट के लिए ढक दीजिए। तब तक हम चावल को धोकर तैयार कर लेते हैं। मैंने एक गिलास बासमती चावल लिए हैं। इन्हें हम तीन चार बार अच्छे से पानी से धो लेंगे। आप चावल के लिए कोई भी ग्लास कटोरी सेट कर लीजिए, चावल को भिगाना नहीं है। तीन से चार मिनट हो गए हैं और ये देखिए टमाटर हमारे अच्छे से गल चुके हैं।
अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। यहाँ हमने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला लिया है। सारे मसालों को कूकर में डाल दीजिए। साथ ही हमने यहाँ दो चम्मच बिरयानी मसाला लिया है। अब हम इन मसालों को दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर भून लेंगे। मसाला हमारा जले नहीं, इसके लिए हम इसमें एक से दो टेबलस्पून पानी डाल देंगे और जब तक मसालों से तेल अलग नहीं हो जाता तब तक हम इन्हें भून लेंगे। मसाला हमारा अच्छे से भून गया है। अब हम इसमें आधा कप दही डालेंगे। दही को अच्छे से फेंट कर डालिएगा और गैस का फ्लेम लो रखिएगा। इसे कंटिन्यू चलाते रहिएगा जब तक कि इसमें एक उबाल नहीं आ जाता है, वरना दही फट सकता है। इसे चलाना नहीं छोड़ना है। ये देखिए दही अच्छे से मिक्स हो गया है और अब ग्रेवी में उबाल आ गया है, तो अब हमें इसे चलाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसमें फ्राई किए हुए आलू डाल देते हैं, अच्छे से मिक्स कर देते हैं और अब हम इस मसाले को तीन चार मिनट के लिए ढककर पकाएंगे लो फ्लेम पर। तीन से चार मिनट हो गए हैं और ये देखिए मसाला हमारा बहुत अच्छे से तैयार हो चुका है। मसाले ने तेल भी छोड़ दिया है और अब हम इसकी लेयरिंग करेंगे। तो उससे पहले मैं गैस बंद कर देती हूँ। आप चाहें तो गैस का फ्लेम लो भी कर सकते हो। हमने एक ग्लास चावल लिया था तो हम डेढ़ ग्लास पानी लेंगे। पहले मैं आधा ग्लास पानी डाल रही हूँ और इसे पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम इस पर फ्रेश पुदीना के पत्ते लगाएंगे। पुदीना के पत्तों की खुशबू बिरयानी में बहुत अच्छी लगती है। फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और अब हम इस पर फ्राई किए हुए प्याज डाल देते हैं और अब हम इस पर चावल डाल देते हैं। चावलों को अच्छे से चारों तरफ स्प्रेड कर दीजिए और अब हम इस पर पुदीना के पत्ते डालेंगे, फिर से हरा धनिया डाल देंगे और अब हम इस पर फ्राई किए हुए प्याज डाल देंगे। अब हम दो टेबलस्पून देसी घी डालेंगे, इससे चावलों में नमी बनी रहती है। अब हमने यहाँ चार टेबलस्पून एकदम गर्म दूध में दस बारह केसर के धागे भिगा दिए थे, वो हम इसमें डाल देंगे। यदि आपके पास केसर नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हो। हम इस पर थोड़ा सा बिरयानी मसाला डाल देते हैं और अब हम इसमें एक ग्लास पानी और डाल देते हैं। तो हमने पूरा डेढ़ ग्लास पानी का इस्तेमाल किया है। इसे मिक्स नहीं करना है, केवल कूकर का ढक्कन बंद कर दीजिए और हाई फ्लेम पर दो सीटी लेनी है। दो सीटी में ये आराम से तैयार हो जाएंगे।
दो सीटी आने के बाद जब कूकर पूरी तरह से ठंडा हो गया है, तब हम इसे खोलेंगे और नीचे के चावल ऊपर और ऊपर के चावलों को नीचे कर देते हैं। पंद्रह मिनट के बाद हम इसे सर्व करेंगे। तब तक हम इसे आधा ढककर छोड़ देंगे। पंद्रह मिनट के बाद हम इसे सर्व करेंगे क्योंकि ये खिले हुए हो जाते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुए हैं फ्रेंड्स, जिसे हम वेजिटेबल रायता और सैलड के साथ सर्व करेंगे। आप ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा, यकीनन आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।